तो भाई लोग, नोकिया की तरफ से एक और नया स्मार्टफोन देखने को मिलने वाला है और ये smartphone Nokia seven six ten five G smartphone होगी। और इस स्मार्टफोन की लीक इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आई है, जिसे कि दोस्तों इस स्मार्टफोन में हमें क्या कुछ फीचर देखने को मिलेगा, price क्या होगी, परफॉर्मेंस कैसा रहेगा, क्या इस स्मार्टफोन को हमें खरीदना चाहिए या फिर किसी अदर ब्रांड की तरफ जाना चाहिए, सारा कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों आइए चलते हैं वीडियो की शुरुआत। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट की। तो उम्मीद किया जा रहा है दोस्तों कि ये स्मार्टफोन जो कि दिसंबर के आखिरी सप्ताह में आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों अगर इस फोन की रैंकिंग की बात करें दोस्तों तो लीक इन्फॉर्मेशन के अनुसार यहाँ पे ग्रुप रैंक की अगर बात किया जाए तो ये स्मार्टफोन अट्ठाईसवां नंबर पे आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको एक सौ बासठ स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं। और सभी स्मार्टफोन जो कि सैंतालीस हज़ार पाँच सौ से लेकर बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक के देखने को मिलेंगे। और वहीं पे दोस्तों ओवरऑल रैंकिंग की बात करें दोस्तों तो ये एक सौ बानवे नंबर पे आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर स्मार्टफोन आपको देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों रैंकिंग के मामले में ये स्मार्टफोन आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले के मामले में ये स्मार्टफोन आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। यहाँ पे six point six seven inch का आपको एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे दोस्तों ten eighty into twenty four hundred pixel का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा, जो कि आपको एवरेज देखने को मिलेगी। और यहाँ पे चार सौ नौ पी पी आई का पिक्सल डेंसिटी देखने को मिलेगा, ये भी आपको एवरेज देखने को मिलेगा। और इसके साथ जैसे यहाँ पे नौ सौ निट्स का आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों कलर एंड ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। सूरज की रोशनी में भी दोस्तों आपको कंटेंट पढ़ने में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत इस स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलने वाली है। और यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल सकता है। और ये स्मार्टफोन जो कि one twenty hertz refresh rate पे वर्क करेगा, तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलने वाला है। और ये स्मार्टफोन जो कि पंच होल डिस्प्ले के साथ लॉन्च किया जा सकता है। तो डिस्प्ले के मामले में दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको डिसेंट परफॉर्मेंस देने वाली है। और कैमरा डिपार्टमेंट की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे रियल साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल सकता है, जहाँ पे प्राइमरी कैमरा जो कि एक सौ आठ मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, सेकेंडरी कैमरा जो कि तेरह मेगापिक्सल का और थर्ड कैमरा जो कि दो मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको ओ I S का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। और इस कैमरा से दोस्तों आप टेन एटी पिक्सल में full H D video recording कर सकते हो। यहाँ पे बत्तीस मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे तो आपको कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। यहाँ पे फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको चिपसेट काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे Snapdragon seven plus gen two का आपको पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको कमी भी देखने को मिलता है। यहाँ पे two point nine one gigahertz का आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों परफॉर्मेंस थोड़ा सा आपको स्लो देखने को मिलेगा।
और यहाँ पे तो आप गेमिंग एक्सपीरियंस कर सकते हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप हाई रेजोल्यूशन में अगर गेमिंग करते हो दोस्तों तो यहाँ पे थोड़ी सी लेग प्रॉब्लम आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे बारह जी बी रैम के साथ आपको दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको परफॉर्मेंस ठीक ठाक मिलेगी। यहाँ पे एक साथ आप कई एप्लीकेशन को ओपन करके वर्क कर सकते हो, किसी भी प्रकार का आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक कमी और मिलता है दोस्तों कि यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको एवरेज देखने को मिलने वाला है। और कनेक्टिविटी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको सभी फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि ये स्मार्टफोन फोर जी और फाइव जी को सपोर्ट करेगी, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री का आपको सपोर्ट मिलेगा, वाईफाई, एन एफ सी और U S B type C port आपको देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे दोस्तों बैटरी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे चार हज़ार पाँच सौ एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा, जो कि थोड़ा सा कमी देखने को मिलता है। यहाँ पे कंपनी की तरफ से करीब यहाँ पे छः हज़ार एम एच का बैटरी देना चाहिए। और लेकिन दोस्तों यहाँ पे चवालीस वाट का आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे दोस्तों अदर्स फीचर्स की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे three point five M M का ऑडियो जैक आपको देखने को नहीं मिलेगा। और price की बात करें दोस्तों तो ये स्मार्टफोन जो कि उम्मीद किया जा रहा है कि इंडिया मार्केट में बावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के price में देखने को मिल सकता है। तो गाइस आपको ये स्मार्टफोन कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले दिन नए वीडियो के साथ। आज के लिए टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।